दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel all information bar में। दोस्तों यहाँ पर एक रिसर्च के तहत यहाँ पर यह पता लगाया गया है कि आप अगर अपने स्मार्टफोन, चाहे वो android हो चाहे वो iOS हो, अगर उसमें आप किसी भी एप्लीकेशन को अपने जीपीएस वाली परमिशन अगर आपने दे दी है तो वहां पर उस एप्लीकेशन के द्वारा आपकी जो लगभग 5000 से ज्यादा की जो प्राइवेट डेटा है वो एप्लीकेशन वहां पर शो कर सकता है अपने सर्वर पे। आखिर ये कैसे डेटा जो भी आपके सर्वर पे शो हो रहा है वो कैसी आपकी जो डेटा है वो शो होता है इनके सर्वर पे, कैसे आखिर ये वर्क करता है और कैसे आप इन सभी चीजों को मैनेज कर सकते हैं, या फिर यूं कहें कि उन एप्लीकेशन के पास अपना जो प्राइवेट डेटा है वो जाने से रोक सकते हैं और एप्लीकेशन को भी यूज कर सकते हैं। साइड रेल आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ हिंदी में, वो भी पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा शुरू से लेकर लास्ट तक। वीडियो को थोड़ा सा भी आप स्किप मत करिएगा, नहीं तो शायद ये आपके लिए साइड इफेक्ट भी हो सकता है। तो इसलिए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे करके इनेबल कर लीजिएगा। जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर ये मैं क्यों कह रहा हूं ऐसा। तो यहाँ पर दोस्तों इटली के कुछ ऐप, ऐप डेवलपर, कुछ ऐसे साइंटिफिक्स, कुछ ऐसे लोगों ने जो मोबाइल के बारे में रिसर्च करते हैं, एप्लीकेशन के बारे में रिसर्च करते हैं, उन्होंने एक एप्लीकेशन को डेवलप किया और उसके साथ ही साथ वो लगभग सड़सठ लोगों के मोबाइल में वो एप्लीकेशन उन्होंने इंस्टॉल किया। इंस्टॉल करने के बाद उस मोबाइल में सिर्फ उन्होंने एक जीपीएस की जो परमिशन है उसे अलाउ कर दी। अलाउ करने के बाद वहां पर जो भी परमिशन उन्होंने दी स्मार्टफोन यूजर्स के द्वारा, उसके बाद उन्होंने उनकी सारी डिटेल जो है वो लगभग 10 दिन की ट्रैक की। 10 दिन की जितनी भी ट्रैकिंग उन्होंने की जीपीएस के साथ, जीपीएस वाले परमिशन के साथ, उनके लगभग 5000 प्राइवेट डेटा उनके जो है वो एप्लीकेशन स्टोर करता रह गया। अब ऐसे में मैं ये क्यों कह रहा हूं कि ये एप्लीकेशन अगर आपका डेटा ले रहा है तो क्या सभी एप्लीकेशन ले सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल ले सकते हैं। अगर आप उन्होंने, अगर आपने अपना जो जीपीएस वाला परमिशन है उस एप्लीकेशन में अलाउ कर दिया है तो वो भी आपका ऐसा प्राइवेट डेटा ले सकते हैं। अब सबसे बड़ी बात ये आ जाती है कि ये प्राइवेट डेटा कैसे होते हैं। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप किसी का भी जीपीएस या फिर किसी के ऊपर भी जीपीएस के तहत अगर आप उसके ऊपर नजर रखते हैं तो आप सिंपल तरीके से ये जान सकते हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताना चाहूंगा कि अगर वो डेली मंदिर जाता है या फिर मस्जिद जाता है या फिर वो गुरुद्वारे जाता है तो ये तो पता चल जाएगा कि वो कहाँ जाता है, मंदिर जाता है या फिर मस्जिद जाता है या फिर गुरुद्वारे जाता है। तो आप इससे उसके रिलीजन का जो धर्म का है वो आराम से पता लगा सकते हैं कि वो किस धर्म का है, हिंदू, मुस्लिम या सिख, ईसाई किस धर्म का है, ये आप आसानी से पता लगा सकते हैं। साथ ही साथ अगर वो एक्सपेंसिव मॉल में जाता है, उस लोकेशन पे बार-बार जाता है, तो आप ये भी पता लगा सकते हैं उसकी इकोनॉमी की स्थिति क्या है, वो कितना अमीर है या फिर कितना गरीब है।
अगर वो सुबह सुबह उठ के जिम जाता है तो आप ये भी पता लगा सकते हैं कि वो एक फिटनेस ट्रेनर है या फिर अपने फिटनेस पे ज़्यादा अच्छा ध्यान रखता है, या फिर वो कभी किसी कॉफ़ी शॉप में वो डेली जाता है, कुछ ऐसी चीज़ें जो वो डेली करता है। अगर आप ऐसी प्लेसेस के बारे में उसके जीपीएस से आप ट्रैकिंग कर सकते हैं तो कुछ ना कुछ उसके प्राइवेट डेटा के बारे में भी आप जान सकते हैं। अब सिंपल तरीके से बात ये आ जाती कि ऐसे एप्लीकेशन से आप कैसे बचें। खैर बहुत ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि आपको वो एप्लीकेशन यूज़ भी करना होता है, बट आप यूज़ भी करते रहते हो और आपको ये नहीं पता होता है कि आखिर ये एप्लीकेशन हमसे कैसे कैसे परमिशन लेके बैठे हुए हैं और एप्लीकेशन हमारे लिए कई बार इंपॉर्टेंट भी होते हैं। तो यहाँ पर सिंपल तरीके से आपको कुछ नहीं करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको वहाँ पर ऐप एंड नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर आपके सारे ऐप इंस्टॉल होते हैं। सिंपल तरीके से ऊपर ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद जिस भी एप्लीकेशन पर आपको शक हो रहा है या फिर यूं कहें कि एक तरीके से अपने सभी एप्लीकेशन को आप एक बार चेक कर लीजिए। टैप करेंगे, टैप करने के बाद आपको यहाँ पर परमिशन वाले ऑप्शन पे भी टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपको देखिएगा वहां पर ये आपको बताता है कि कौन-कौन से परमिशन मैंने आपसे लिए हैं, एप्लीकेशन ने आपसे लिए हैं, जो कि इस समय रन कर रहा है, जैसे कि माइक्रोफोन का, स्टोरेज का, लोकेशन का, जीपीएस का, ये सभी चीजें एप्लीकेशन वहां पर होती है। इसके बाद अगर आपका कोई ऐसा एप्लीकेशन है जो फोटो को एडिट करता है तो सिंपली आपको सिर्फ स्टोरेज का ही परमिशन देना है। अगर आप ये चाहते हैं कोई एप्लीकेशन आपका जीपीएस का या फिर लोकेशन का परमिशन न ले तो सिंपल तरीके से आप उसे डिसेबल कर दीजिए। डिसेबल करने के बाद आपका जो सेफ मोड है वो चालू हो जाएगा। दोस्तों अगर ऐसे ही अच्छे अच्छे ट्रिक आप पाना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, आगाह होना चाहते हैं ऐसे सभी चीजों के बारे में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे करके इनेबल कर लीजिए। जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। और एक प्यारा सा कमेंट हमारी मोटिवेशन के लिए जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।